subscribe to our channel by clicking the subscribe button click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel now students see the seventh question question is write the following interval in set builder form यहां पर कुल मिला के 4 जो हैं इंटर्वल्स निये हैं जिनकी set builder form में लिखना है यहनि real number की form में यहां पर लिखना है हमें intervals तो सबसे पहले मैं write down कर देता है आप तो मैंने write down कर देता है आप आपकी screen पर देख सकते हैं intervals अब ज़रा first वाले को देखें first का क्या होगा सबसे पहले आप कैसे लिखते हैं इसे अगर आपको लिखना है इसे तो इसे denote करने के लिए सबसे पहले set में आप लिखेंगे x where x belongs to the real number x यहां पर real number से belong करता है यह तो आपको बताना है क्योंकि यहां पर अब देखें यहां पर minus 3 और 0 दोनों तरफ यहां पर क्या open bracket है तो पहले लेंगे x is less than 0 and greater than minus 3 यह आप ले लेंगे और यह आपका बन गया set next वाले में देखें 612 के बीच में x लाई करेगा पहले आप लिख लें के x where x belongs to the real number अब 612 के बीच में लाई करेगा आपका और साथ में दोनों तरफ यहां पर क्या है close bracket है तो close bracket है तो 12 से less than equal to और greater than equal to 6 हो गया यहां पर यह आपका बन गया next अगर आप देखें यहाँ पर 6 की तरफ जो है वो close open है और 12 की तरफ close है तो कैसे लिखेंगे x where x belongs to real number and x is greater than 6 और less than equal to 12 क्यों लिख रहा है 12 की तरफ equal का चाहिए क्योंकि यहाँ पर close bracket है और next में अगर आप देखें this one यहाँ पर minus 20 की तरफ close है और 5 की 23 की तरफ close है और 5 की तरफ open है तो यह कैसे लिखेंगे x where x belongs to real number and यहाँ पर x x is greater than equal to minus 23 less than 5 यह आपने as it is लिखती है अपर आप देखेंगे